नमस्ते दोस्तों आज हम ब्रेट का बहुत चटपटा नास्ता बनाएंगे और बिना बॉयल की यह आलू से यह खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता बनाने में बहुत ही आसान है चलिए बनाना शुरू करते हैं उसके लिए एक बड़ा बाउल या फी कोई बरतन ले सकते हैं इस तरह से ब्रेट तोड़ के डाल देना है उसमें जितना बनाना उतने ब्रेट ले लेना है इस तरह से तोड़ लेना है देखिए इस तरह से मैस कर लेना है आसानी से मैस हो जाते हैं अब इसमें आलू डाल देना है छोटे छोटे हमने आलू काट लिया है और अच अब टमाटा डाल देना है एक टमाटा ले लिया एक प्याज ले लिया है अब हरी मिर्च डाल देना है और पुदीना की पत्ती और हरी धनिया पत्ति तो भी डाल सकते हैं अब हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर धनिया पाउडर नमक टेस्ट कार्डिंग थोड़ा सा फूट कलर इससे कलर बहुत अच्छा आता है बिना फूट कलर के भी बना सकते हैं ऐसे भी बहुत टेस्टी लगते हैं अब थोड़ी सी हिंग डाल देना और जीरा डाल देना अब सारी चीज़े अच्छे से मिक्स कर लेना है इसमें पानी की जरूरत नहीं लगे क्योंकि प्याज और आलू टमाटर पानी छोड़ेंगे इसलिए ऐसे ही मैस करना है बहुत आसानी से मैस हो जाता है देखिए अच्छे से मैस हो चुगा है अब इसमें थोड़ा सा आरा रोट डाल देना है या फिर चावल काटा भी डाल सकते हैं या फिर कान फ्लोर भी डाल सकते हैं अच्छे से मिक्स कर देना है पानी की जरूरत लगे तब डाले नहीं तो पानी बिल्कुल न डाले ऐसे ही मै पाटे जैसे गूंत लेना इसको अच्छे से मैस हो चुगा है तेल गरम होने के लिए रख दिया थामने पायन में इस तरह छोटे छोटे गोले बना के डाल देना है किसी भी सेफ में बना सकते हैं और धीमी आज में पहले पकाना है बहुत ज्यादा धीमी नहीं पकाना मेडिय और क्रिस्पी नहीं होंगे देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है फूट कलर डालने से बहुत अच्छा कलर आता है बढ़िया सा क्रिस्पी होने तक इनको पका लेना है देखिए बढ़िया सा कलर आ चुका है और क्रिस्पी भी हो चुके हैं अब इनको निकाल लेना है ऐसे ही सारे तल लेना है। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेश्टी लगते हैं। चटनी आप ये चाय के साथ खा सकते हैं। बहुत अच्छे लगते हैं। अब इनको ये उलट पलट के पका लेना है। देखें सारे बनके तयार हो चुके हैं। और कितने क्रिस्पी हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेश्टी लगते हैं। आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। एक बार जरूर बनाईएगा। बनाने में बहुत ही आसान है। वीडियो देखने के लिए बहुत भुत धन्यवाज दोस्तों मिलते हैं। नई वीडियो के साथ तक रहते हैं।